सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें नमस्कार दर्सक्राइब मित्रों मैं दर्मेश जोशी स्वागत करता हूँ ऐस्टोफ्रिक्स डॉटकॉम में मित्रों इस दुनिया में सयाधी कोई ऐसा होगा जिसे अपना बविश्यफल जाने की इच्छा न हो खेर इच्छा हो भी क्यों न अगर आने वाले हालतों का पता हमें पहले से चल जाए तो हम उस इसाफ से तैयारी रख सकते हैं तो चलिए जानते 29 अक्टमबर से चार नमबर तक का सापताई वविश्यफल इस अपता बुद्ध का राशी परिवर्तन आपके लिए बाधाय उत्पन करेगा स्वास्थ बिगड़ेगा धन खर्च होगा धन्दे में नुक्षान होगा शगे शनिहों और भायों के साथ अन्बन होगी मानहाने के प्रसंग बनेंगे कारे में अप्यस मिलेगा आपका वहवार तर्मविरोधी हो सकता है हाला कि इस अपता शुक्र के राशी बदलने के काड़ आपको पत्नी, सशुलालपक्स, भागिदार से लाब मिलेगा धन की प्राक्ति से आय बढ़ेगी जमीन या वश्यत के मामलों में आकस्मिक धनलाब होगा वेभव वविलाज के साथरों में रुद्ध्य होगी परिवार में आनंद खुशी का वादान बना रहेगा तारिक तीस और एक तीस के दोरान लंबी अत्वा छोटे यात्रा न करे इस शमें आपको सारेक और मानसी चिंता रहेगी दन और मान की आनिवोगी कौड कचरी तता सत्रों के मामलों में अशफलता मिलेगी किसी के साथ विवाद हो सकता है तारिक एक और दो के दोरान शुक और आनंद की प्राप्ति होगी भेट उपार और धन की प्राप्ति होगी मन प्रसन रहेगा तारिक तीन और चार के दोरान परिवार में क्लेश और कलव हो सकता है आपको मानसिक आसंतोष रहेगा शरीर में रोग विवत्पन होने की आसंका है इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको मन में कोई भी दुविधा या प्रस्न है तो उपर दी गई लिंक पर क्लिक करें और बात करें हमारे एक्सपर्ट जोतिशो से तो मीत्रों ये थी इस अपते की भुष्यवानी श्री गनिशायर्मा